कि अधिए एफिर रहने के लिए पिर फिट रहने के लिए कुछ ऐसे मिट्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और दुख की बात है कि दुख की नहीं है फिरानकी बात ही है कि ये बात है फिटनेस एकश्पर्ट्स या फिर फिटनेस प्रेंड़ प्रमोट करते हैं एक दिन में छे वारा खोना-खाना अगर आप दिन में खाना खाते हैं या फिर पूरा दिन खाना ही खाते रहते हैं तो आपके बौडि ray holiday repetition को आपकी body को rest ही मिलेगा, आपके stomach को rest ही नहीं मिलेगा और नहीं आपको पूरे दिन में कभी तेज भूख लगे कि जो की लगनी चाहिए Sleep at least 8 hours a day सबसे बड़े miss में से एक ये भी है कि आपको daily कम से कम 8 घंटे सोना चाहिए अब इसके पीछी भी एक reason है हम जो food खाते हैं वो ज़्यादा तर हमारी body में आलस से है या फिर laziness को बढ़ाता है तो हमारे आलसी बने को normal दिखाने के लिए भी ये बोला जाता है अब जो लोग Ayurveda का lifestyle follow करते हैं या फिर जो yoga practices में होते हैं वो generally दिन में सिर्फ 5 से 6 घंटे ही सोते हैं और इनका energy level भी बहुत ही ज़्यादा अचा होता है वो क्यों होता है उसका एक reason ये भी है कि वो जो खाना खाते हैं वो उनकी body में energy add करता है बड़ जो हम लोग generally जो daily life में खाना खाते हैं वो या तो हमारी body में लथार जी ले के आता है आलस से ले के आता है या फिर हमारी body से energy ले के जाता है heavy breakfast अब heavy breakfast करना टेक्निकली कुछ हद तक सही है अगर आप सुबा उठते ही heavy breakfast करते हैं तो वो गलत है हमारी body पूरी रात rest करती है तो जब हम सुबा उठते हैं one cheat meal a week लोग पुरा दिन इस चीज़ के लिए वेट करते हैं मतलब के वो वेट करते हैं कि उनका cheat meal कर देक कब आएगा तो वही उनके दिमाग में सारा time चलता रहता है अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप कुछ junk food नहीं खा सकते हैं बिल्कुल खा सकते हैं बट आप उस चीज़ को अपने दिमाग में इतनी जगा मत दो कि वो पूरा दिन पूरे हफ़ते आपके दिमाग में चलता रहे कि संडे कब आएगा जब मंदे कवाएगा जब मैं कुछ गंद ठूसू जस्ट कंप्लीट यो डेली कालरी इंटेक टाइमिंग डेली का इंटेक होना चाहिए आप बस वो पूरा कीजिए टाइमिंग आपके इस टाइम खा रहे है कितना खा रहे है वो मैंटर नहीं करता शायद सबसे ज़्यादा वाहियात इडवाइज ही होगी तो क्या उसको सोने से पहले ये कालरीज खानी चाहिए वो ख खा सकता है पर सिर्फ अगर उसे बूख है तो और वो भी उसे यह नहीं करना कि उसको जो उसकी 1300 क्यालरीज रिमेंग है या 1500 क्यालरीज रिमेंग है उसको वो सारी खानी है शायद उसका 600 क्यालरीज खाके पेट बढ़ दे आपकी बॉड़ी को स्टोरेज रूम नहीं है कि उसमें जतना मर्जी भड़ दो ऐसी सिचेशन में अगर आपकी बॉड़ी सिगनल दे रही है कि उसको भूख नहीं है तो मत खाईए अगर आप अपनी बॉड़ी में जबरदस्ती फूड को लोड करते हैं सिर्फ इसलिए कि आपकी कैडरीज का डेली का इंटेक पूरा नही और जिनसे आप जतनी जल्दी दूरी बनाले अगर आप फॉलो करते हैं तो आपके लिए अच्छा होगा मैं उमीद करता हूँ कि आपको मारा यह वीडियो 5 मिस अबाउट गूड है या फिर फिटनेस पसंदा है और आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक कीज चैनल को सब्स्राइब कीजिए थाइंक यू वेरी माच बाबाई